नमस्कार, neo news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गोपिका शर्मा। अब नजर डालते हैं टॉप खबरों पर और देखते हैं टॉप न्यूज। साल के तीन सौ पैंसठ दिन इतिहास में किसी न किसी घटना के साथ दर्ज है। साल के पांचवें महीने का तेईसवां दिन तिब्बत पर चीन के औपचारिक कब्जे के दिन के रूप में इतिहास में दर्ज है। चीन के इस कदम का तिब्बत और दुनिया के कई देशों में जमकर विरोध हुआ। आइए जानते हैं 23 मई के इतिहास के बारे में।
सन 1844 में बहाई संप्रदाय के महत्वपूर्ण धार्मिक व्यक्ति सैयद अली मोहम्मद शिराज़ी ने 24 साल की उम्र में ईरान में अवतार होने का दावा किया। देश की सरकार ने उन्हें मौत की सज़ा दी। सन 1848 में अमेरिका के राइट बंधुओं से भी पहले ग्लाइडर बनाकर इंसान को पहली बार उड़ना सिखाने वाले ऑटो लिएंथाल का जन्म आज ही के दिन हुआ। 1919 में जयपुर राजघराने की राजमाता महारानी गायत्री देवी का जन्म आज के दिन हुआ। सन 1945 में जर्मन तानाशाह हिटलर की यहूदी विरोधी खुफिया सेवा के प्रमुख हेनरिक हिमलर ने अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त सेनाओं की हिरासत में आत्महत्या की। सन उन्नीस सौ इक्यावन में चीन ने एक स्वायत्त क्षेत्र के रूप में तिब्बत पर कब्जा कर लिया। सन 1977 में आज ही के दिन उत्तरी मलुकु मूल के चरमपंथियों ने उत्तरी हॉलैंड में एक प्राथमिक स्कूल और एक ट्रेन में घुसकर बहुत से लोगों को बंधक बना लिया। कमांडो कार्रवाई के जरिए इस संकट को सुलझाने में 20 दिन से अधिक का समय लगा। सन 1986 में अमेरिका और पश्चिम यूरोपीय देशों ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ भारी प्रतिबंधों के प्रस्ताव पर वोट दिया। उन्नीस सौ चौरानवे में सऊदी अरब में भगदड़ से 270 तीर्थयात्रियों की मौत हुई। सन 2004 में आज ही के दिन बांग्लादेश में तूफान के कारण मेघना नदी में नाव डूबने से 250 सवार यात्री डूब गए। 2008 में भारत ने सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल पृथ्वी टू का सफल परीक्षण किया। 2009 में आज ही के दिन यानी 23 मई को भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरे दक्षिण कोरिया के पूर्व राष्ट्रपति रो मू ह्यून ने अपने घर के नज़दीक पहाड़ियों से छलांग लगाकर आत्महत्या की। सन 2010 में आज ही के दिन उच्चतम न्यायालय ने बिना विवाह किए महिला और पुरुष के एक साथ रहने को अपराध नहीं माना। 2014 में 23 मई के दिन रूस और चीन ने सीरिया में युद्ध अपराधों के लिए अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय की स्थापना के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वीटो शक्ति का प्रयोग किया।